पुलिस ने घटना में शामिल तीनों यूकों को ग्रफतार कर लिया है तीनों के पहचान सामने आने के बाद समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस पुदेश सरकार और बीजेपी पर हमलावर हो गई है सपा और कॉंग्रेस कारों की लगातार तीनों को बचाने की कोशिश होती रही अखलेश यादों ने तो तीनों की गिरफतारी पर यहां तक कहा यही बीजेपी की असलियत है कॉंग्रेस के प्रदियस अजेराय ने कहा मेरी बात बिल्कुल सच साबित हुई मुझे निशाना बनाते हुए FIR भी दर्ज की गई थी लगातार छातर छातर छातराएं इसे लेकर विरोध प्रदशन कर रहे थे अब दबाव बढ़ने पर पुलिस ने कारवाई की है प्रदरीक नौवंबर को बियुच्यू में IIT से बीटे कर रही छातरा देरराथ हॉस्टल से वॉक पर निकली थी इसे दुरान उसका दोस्त भी मिल गया और दोनों साथ चलने लगे IIT के पिछले हिस्से में इस्तित कर्मन बीर बाबा मंदिर से थोड़ा पहले बुलिट सवार तीन योगक पहुँचे और दोनों को पकड़ लिया तीनों योगक के पास असलहे थे जिनके बल पर तीनों ने छातर और छातरा को धमकाया मोबाइल छीन लिया छातरा का मुँ दबा कर अलग ले गए और अश्टील हरकतें की छातरा के कपड़े उतरवाए गए और वीडियो बनाया गया उसके साथ गैंग रेप किया गया आरोपी धमकी देते हुए वहां से भाग नी ले थे काउरिस ने भी एक्सपर तीनों की फोटो पोस्ट करते हुए लिखा कि दो महिने पहले बीच्चू के कैंपस में छातरा का गैंग रेप हुआ इस मामले को पहले दबाने की कुशिश की गई जब दबाव बना तो जैसे तैसे यूपी पुलिस ने अफायार लिखी अब साथ तिन बाद इस घटना में शामिल तीन लोग पकड़े गए हैं यह सभी बीजीपी के पदादिकारी हैं गिरफतारी में देरी शायद इन्हीं वचों से हुई होगी यह सभी बीजीपी के वरिश नेताओं के बेहत करीबी हैं बीजीपी में इतनी अच्छी पकड़ वारानासी का सहयोजक है इसकी तस्वीर पधानमंत्री मोदी, राष्टी अध्यक्ष, जीपी नडडा, मुक्यमंत्री आदितनाद और बीजीपी के बड़े नेताओं के साथ हैं दूसरे आरोपी सप्षम पटेल बीजीपी का पदादीकारी है और वर्तमान, काशी जीरो टॉल्रेंट सरकार में दिखावटी तलाशी जारी थी, लेकिन पुक्ता सबूतों और जन्ता के बीच बढ़ते गुस्से के दबाव में बीजीपी सरकार को आखिरकार इन दुसकर्मियों को ग्रफतार करना ही पड़ा, ये वही भाजपाई हैं जिनोंने बीची के उ सबी सीमाय दोर दी थे